हाय फ्रेंड्स, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में बहुत सारी न्यूज जो लेटेस्ट अपडेट आई है Shiba Inu से रिलेटेड उनके ऊपर बात करने वाले हैं। लगभग पाँच से सात न्यूज हम कवर करेंगे। इसके बाद एक मोस्ट इम्पोर्टेंट न्यूज जिनको आपको मिस नहीं करना है, जिसमें यार बहुत बड़े बिलियंस टोकन को यहाँ पर शिबा टोकन को खरीदा गया है और इन सब टोकन के पीछे यार वजह क्या है और ये आखिर जाते कहाँ हैं। शिबा टोकन बेसिकली जब ये खरीदते हैं तो जाते कहाँ हैं और इनका होता क्या है आगे जाकर, क्योंकि इससे प्राइस के ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है, लेकिन इसके बावजूद व्हील्स बड़ी बड़ी ट्रांजेक्शन कर रही है, तो भैया फिर शिबा प्राइस जो है वो बढ़ क्यों नहीं रही है, तो इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारी न्यूज निकल कर आई है, जिसमें एक भाई साहब कह रहे हैं, एक बहुत बड़ी आर्टिकल वाले हैं, बहुत बड़े ना, नामचीन व्यक्ति है, उनकी तरफ से ये कहा गया है, मैं नाम नहीं लूँगा यहाँ पर, कि यार शिबा जो है वो 500% की रैली दिखाएगा, 500% इंक्रीज होगा, और वो रीज़न क्या दे रहे हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो कंप्लीट वीडियो वॉच करना, चैनल पर पहली बार आए हैं, शिबा से रिलेटेड हर वीडियो आप पाना है, दो तीन वीडियो डेली, तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कम कर दिया, लाइक करा करो, कमेंट्स करा करो। मैं जो बोलता हूँ ना, मैं सही बोलता हूँ या गलत, आप अपना स्वतंत्र होकर अपना मत दिया करो, ताकि हमें ये लगे कि यार हमें हमारी गलती है, हमें कुछ सुधार करना चाहिए। ठीक है, तो अपना ओपिनियन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका ओपिनियन मेरे लिए जो भी है क्लियर बोला करो। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहली न्यूज की तरफ हम बढ़ते हैं, वो शिबा में अगर आज की कंडीशन में देखें तो एक दिन में दो परसेंट के आसपास यहाँ पर इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। वॉल्यूम भले ही यहाँ पर घट गया है, लेकिन मार्केट के बढ़ा है। मार्केट वापस पाँच जीरो के बाद वही नाइन जीरो के आसपास की प्राइस यहाँ पर पहुँच गई है, और इसका सीधा इम्पैक्ट बिटकॉइन के कारण हुआ है, क्योंकि बिटकॉइन भी दो परसेंट बढ़ गया है। जैसा कि मैंने कहा था कि आपको यार कि जनवरी का लास्ट वीक थोड़ा ख़राब रह सकता है और फरवरी का फर्स्ट वीक ही अच्छा जाएगा। और जैसे एक तारीख हुई यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बिटकॉइन फोर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर के आसपास पहुँच गया है, और इसके इस फर्स्ट वीक में फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर तक का स्तर टच करने का बन रहा है। अगर ये ऐसा नहीं करता है तो फिर प्राइस यहाँ पर 40 के नीचे जा सकते हैं, यानी कि फोर्टी थाउजेंड डॉलर के भी नीचे जा सकती है। तो ये वीक जो है ना बहुत ज़्यादा मतलब उठापटक वाला वीक रहने वाला है। खैर जो भी रहेगा आपको अपडेट तो मिल ही जाएगी। जो पहली न्यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ ये आप देख सकते हैं, 600 Bln Shiba टोकन को 24 घंटे में बेसिकली ट्रांसफ़र कर दिया गया है, खरीद लिया गया है। और बेसिकली कहा गया है कि यार ये टोकन बेसिकली जाते कहाँ हैं, सबसे बड़ा सवाल तो ये है। देखिए जिस टाइप से चीज़ें होती है उस हिसाब से तो यही लगना चाहिए कि यार व्हील्स ने एक्टिविटी दी है तो शिबा की प्राइस बढ़ना चाहिए। हालांकि दो परसेंट बढ़ी है तो वो तो बिटकॉइन की प्राइस बढ़ी इस वजह से बढ़ी है, लेकिन कहीं ना कहीं व्हील्स की जो गतिविधि है उसका इम्पैक्ट प्राइस के ऊपर ज़्यादा कोई खास देखने को नहीं मिलता है। अब ये न्यूज़ कितनी इंपॉर्टेंट है वो समझना। देखिए 24 घंटे में तीन बड़े ट्रांजेक्शन हुए हैं, जो आश्चर्यजनक तौर पर 600 Bln Shiba टोकन को ट्रांसफ़र किया गया है। अब कम्युनिटी के बीच में यही एक तरीके से भय का वातावरण हो गया है कि आखिर 600 Bln Shiba टोकन को कहाँ भेजा गया है और इसके पीछे असली वजह क्या है, क्योंकि अगर इतनी बड़ी मात्रा में अभी आप देखोगे तो व्हील्स कुछ दिनों से शांत बैठी हुई थी और अचानक 24 घंटे में ये जो घटना हुई है ना, फिर से लोगों के बीच में जो गहमा गहमी है वो बढ़ा दी है। वर्तमान में शिबा इकोसिस्टम कहीं ना कहीं एक झलक माना जा रहा है और लेन देन में एक अज्ञात वॉलेट की बड़ी भूमिका है जो शिबा में एक बड़ी मात्रा यहाँ पर इसने ट्रांसफ़र की है। तो एक निजी इन्वेस्टर है, कोई अन्य एक्सचेंज है जो कि शिबा होल्डिंग में इस टाइप की यहाँ पर वृद्धि देखने को मिली है। और ये पहली ट्रांजेक्शन। दूसरी ट्रांजेक्शन एक वॉलेट से हुई है जो कि यार अननोन है और उसको भी ट्रांसफ़र किया गया है। तो संभवतः हो सकता है इसके पीछे पोर्टफोलियो को थोड़ा पुनर्मूल्यांकन या पुनर्संतुलित करने का एक कारण हो सकता है, या फिर शिबा की जो प्राइस चल रही है इस प्राइस को बाय करने के पीछे एक वजह हो सकती है, क्योंकि ये प्राइस काफ़ी अच्छी यहाँ पर लग रही है। और तीसरा एक और है यार वॉलेट जो कि रॉबिनहुड की ही तरह यहाँ पर बड़ी मात्रा में इसने होल्डिंग यहाँ पर ली है। तो इस हिसाब से यार कम्युनिटी के बीच में काफ़ी भय का वातावरण है और जो प्राइस अचानक से नीचे चल रही थी वो भी इंक्रीज़ हो जाती है। और यहाँ से फिर से कम्युनिटी के बीच में वो हो गई बात कि यार फिर से शिबा क्या अपना जो रेजिस्टेंस है वो ब्रेक करेगी और यहाँ से एक जीरो वापस किल करने के बाद वही वन टू वन ट्वेंटी वन फिफ्टी के आस फिफ्टीन के आसपास प्राइस पहुँच सकती है। हालांकि इन्वेस्टर रुचि इसकी वजह से ले रहे हैं। एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर बर्निंग को लेकर निकल कर आई है, जहाँ पर 1530% बर्निंग यहाँ पर जंप हुई है और अचानक से बर्निंग में इत-, इस टाइप की वृद्धि थोड़ा सा शंका पैदा कर रही है कि आखिर इस टाइप की जो बर्निंग है वो हुई क्यों है और अचानक से इतना जंपिंग यहाँ पर क्यों लिया गया है। तो एपिक मार्केट टर्नआउट में Shiba Inu बर्न रेट में फिर से इतना बढ़ गया है और Shiba Inu की कीमत में भी उछाल आया है। हालांकि कल भी बर्निंग हुई थी, परसों भी हुई थी, उसमें तो कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा था। तो बर्निंग का सीधा सीधा इम्पैक्ट शिबा के प्राइस पर अभी तो हाल फिलहाल में तो नहीं पड़ रहा है, ठीक है। और शिबा बर्न रेट में जो वृद्धि देखी गई है वो कल कहीं ना कहीं जो गिरावट आई थी उससे ये मार्केट उभर गया है। और शिबा टोकन को 24 घंटे में फिर से 1530% की बर्निंग करके डेड वॉलेट में उन टोकन को यहाँ पर भेज दिया गया है। तो अच्छा संकेत है इससे, क्योंकि पूरे हफ्ते में देखोगे तो कहीं पर भी ऐसी बर्निंग की बड़ी न्यूज़ नहीं आई थी कल को छोड़कर। हालांकि फेडरल रिजर्व की जो ब्याज दरें हैं उनका भी निवेशकों के ऊपर कहीं ना कहीं होप अच्छा इम्पैक्ट पड़ा है और होप क्रिएट हुई है और मार्च में जो गिरावट की जो संभावनाएं बताई जा रही है उससे पहले फरवरी महीना इन्वेस्टरों के लिए काफ़ी खास हो जाता है। और मैं आपको बताऊं, इसमें फरवरी मंथ में आपको मैं बता दूं बहुत अच्छी अच्छी प्राइस यहां से देखने को आपको मिल जाएगी शिबा में, बिटकॉइन में, पूरा क्रिप्टो मार्केट में। इसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि मार्च पूरी तरीके से ख़राब जाएगा, क्योंकि हाल्विंग अप्रैल में है तो उससे पहले मार्च पूरा ख़राब जाएगा। तो इस इन्वेस्टर ये चाहेंगे कि जितना भी हो सके फरवरी में अच्छा खासा प्रॉफिट ले जाए, तो इस कारण से प्राइस को बहुत ज़्यादा जंप देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा डाउनफॉल भी देखने को मिलेगा, यानी कि लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा लो हाई रहेगी। इसीलिए मैंने कहा है कि बिटकॉइन या तो फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर को टच करेगा पूरे महीने में, अगर बात करें तो पैंतालीस हज़ार डॉलर को टच कर जाएगा, या तो इधर नीचे चालीस हज़ार से नीचे आ जाएगा जो पैंतीस हज़ार डॉलर के आसपास रहेगा। देखना दिलचस्प होगा आखिर होता क्या है। इन सब के बीच यार एक इन्वेस्टर है जो यहाँ पर कह रहे हैं कि आ, मतलब एक बहुत बड़ा आर्टिकल एजेंसी है, वो न्यूज़ चैनल है, वो कहते हैं कि शिबा की जो प्राइस है, प्राइस प्रेडिक्शन उन्होंने खासकर लगाया है और कहा है कि 500 परसेंट की इंक्रीजमेंट शिबा में देखने को मिलेगी। ठीक है, इसके पीछे वो तर्क क्या देते हैं, वो मैं देखिए वो दिखा नहीं सकता, थोड़ा सा हमें कॉपीराइट का इश्यू रहता है इसलिए वो आर्टिकल में दिखा नहीं सकता। वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं इसके पीछे सबसे पहला कारण रहेगा बर्निंग, ठीक है। दूसरा बड़ा कारण वो कहते हैं shibarium, ठीक है। भैया मुझे तो हंसी आती है, देखिए बिना जानकारी, बिना रिसर्च, बिना नॉलेज के ये अणा डणा जानकारी आर्टिकल लिख देते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है यार, ना तो बर्निंग और ना shibarium 500, 600, 700 परसेंट की शिबा में इंक्रीजमेंट दिखा सकते हैं। यहाँ तक कि 100 परसेंट भी, 50 परसेंट भी बर्निंग और shibarium शिबा को उठा नहीं सकते। ये रियल है, फैक्ट है, चेक। आप क्या सोचते हैं मेरी बात पर, आप अपना कमेंट्स ज़रूर लिखना। लेकिन मैं जो जितना मेरा अनुभव है ना, उस अनुभव से कह रहा हूँ, कभी भी बर्निंग और shibarium अभी वर्तमान में फरवरी, मार्च, अप्रैल 2-3 महीने में असर नहीं करेगा, क्योंकि बर्निंग का सीधा सीधा इम्पैक्ट प्राइस पर कभी नहीं पड़ता है। क्योंकि बर्निंग में कैलकुलेटिंग सप्लाई इतनी ज़्यादा है कि अगर बर्निंग हो भी गई थोड़ी बहुत तो उसका इम्पैक्ट यहाँ पर प्राइस पर नहीं पड़ रहा है। ठीक है, मैंने कई बार मौक़ों पर देखा है। और दूसरा shibarium का ये कारण बताया तो shibarium में इतना दम अभी है नहीं कि ये सीधे सीधे शिबा की प्राइस को इम्पैक्ट कर सके। ठीक है, कल भी एक न्यूज़ मैंने एक भाई भाई साहब बहुत बड़े हैं, वो कहते थे वीडियो के माध्यम से कि shibarium एक डॉलर तक शिबा की प्राइस को ले जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है यार, अभी कुछ नहीं होना है। एक साल छः महीने तो आप भूल जाओ कि बर्निंग या shibarium इसकी प्राइस को हाई कर देगा। ठीक है, तो ये अफवाह वाली जो बातें हैं ना, इनके ऊपर विश्वास मत करिए और कहीं ना कहीं अपना खुद का भी रिसर्च करिए। मैं तो कहता हूँ मेरे ऊपर भी भरोसा मत करो, मैं भी कई बार गलत साबित हो जाता हूँ। आप अपना रिसर्च खुद करो, हम तो एडवाइस नहीं देते, हम तो केवल हमारा ओपिनियन बताते हैं। आप अपने बेस पर रिसर्च करके ही इन्वेस्ट करो। मेरी बात पर क्या सोचते हैं आप कमेंट्स में ज़रूर लिखना, मैं सही कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ, ठीक है। तो इस हिसाब से मार्केट आगे मूवमेंट कर सकता है, तो थोड़ा सा पेशेंस के साथ आगे बढ़ना और काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें यहाँ पर शिबा में देखने को मिलेगी, जिसके ऊपर मैं दो वीडियो पर डे लाता हूँ, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। I hope video enjoy किया होगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए। और shibarium भी कोई खास इम्पैक्ट अभी वही डेली ट्रांजेक्शन 1.88 पर अटका हुआ है, तो चल रहा है। खैर ठीक है, गुड बाय।